आईपीएल 2024 सबके मन में सवाल था, हार्दिक पांड्या क्या मुंबई इंडियंस जाएँगे या फिर रोहित शर्मा किसी और टीम में? कप्तान कौन बनेगा? किस किस खिलाड़ी को रिलीज किया गया है? क्या क्या है टीमों की खबर? सबसे ज्यादा खिलाड़ी किस टीम ने रिलीज किए हैं और किस टीम ने अपने खिलाड़ियों पर जताया है भरोसा, सब आपको बताऊँगा, देखिए पूरा वीडियो। तो पहले बात कर लेते हैं सबसे हॉट सीट की या कहें सबसे हॉट टीम की। बात हो रही थी गुजरात टाइटंस के कप्तान हार्दिक पांड्या क्या मुंबई इंडियंस की तरफ रुख करेंगे, तो आपको बता दें कि बिल्कुल नहीं। मुंबई इंडियंस के की तरफ से उन्हें जरूर ऑफर दिए गए थे, लेकिन हार्दिक पांड्या गुजरात टाइटंस के साथ बने रहेंगे, उसकी कप्तानी करेंगे। और आपको बता दें मुंबई इंडियंस ने भी कई सारे बदलाव किए हैं। हार्दिक पांड्या उनके पास नहीं पहुंचे, लेकिन उन्होंने क्रिस कैमरन ग्रीन को वापस नहीं किया। उन्होंने सिर्फ और सिर्फ पांच खिलाड़ियों को कह सकते हैं बाहर का रास्ता दिखाया है, जिसमें जोफ्रा आर्चर का नाम शामिल है, ट्रिस्टन स्टब्स का नाम शामिल है और इसके अलावा जॉनसन का नाम शामिल। तो ये कई सारे बड़े नाम है। उसके बाद रिचर्डसन है, मेरेडिथ है और क्रिस जॉर्डन है। ये है मुंबई इंडियंस के नाम जिन्हें बाहर का रास्ता दिखाया गया है। वहीं इसके अलावा आपको बता दें कि मुंबई के अलावा जो गुजरात की टीम है उसने भी कई खिलाड़ियों को बाहर का रास्ता दिखाया। पिछली बार पांच छक्का खाने वाले कह सकते हैं जो गेंदबाज थे यश दयाल, उनका पत्ता टीम ने काट दिया है। यश दयाल अब आईपीएल के दो, दो हज़ार चौबीस के ऑक्शन में जाएंगे, वहां उन्हें कौन सा खरीदार मिलता है देखना दिलचस्प होने वाला है। उसके बाद के एस भरत है, साथ साथ शिवम मावी को बाहर कर दिया गया। पिछली बार भारी भरकम रकम पर शिवम मावी को टीम के साथ जोड़ा गया था, उर्विश पटेल को बाहर किया गया है। तो दिखाता है कि इन्होंने भी कई सारे बड़े नामों को बाहर किया है। इसमें से तीन बड़े नाम तो ये है कि इन्होंने ओडेन स्मिथ को बाहर किया है, अल्जारी जोसेफ को बाहर किया, साथ साथ दसुन शनाका जिन्हें केन विलियमसन की जगह टीम में शामिल किया गया था, अब उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। केन वापस आ चुके हैं और इनके साथ टीम में बने हुए हार्दिक पांड्या इनके कप्तान हैं। तो ये टीम है गुजरात टाइटंस की। गुजरात की अगर बात करें तो सबके मन में सवाल है, भैया लखनऊ के क्या हाल है? लखनऊ में भी जबरदस्त टीम है। लखनऊ के अगर हाल की बात करें तो लखनऊ में जो बड़ा नाम बाहर किया वो है जयदेव उनादकट का। साथ में डेनियल सैम्स है, मनन वोहरा को बाहर कर दिया, स्वप्निल सिंह है, करण शर्मा है, अर्पित गुरेला है, तो कई सारे करुण नायर है। तो ये टीम है। आपको बता दें कि लखनऊ सुपर जायंट्स की अगर हैदराबाद की बात करें तो हैदराबाद की तरफ से हैरी ब्रूक को चलता गया है। इसके साथ साथ कई और बड़े भी नाम शामिल किए गए, लेकिन हैरी ब्रूक एक ऐसा नाम है जिसके आ, मैदान में होने से कह सकते हैं बड़ी भारी रकम देकर हैरी ब्रूक को अपने साथ जोड़ा गया था। इसमें उसके बाद कार्तिक त्यागी को भी चलता किया है। और साथ साथ आपको बता दें कि कोलकाता नाइट राइडर्स ने सबसे ज्यादा 12 खिलाड़ियों को बाहर का रास्ता दिखाया। जी हां, कोलकाता नाइट राइडर्स ने सभी तेज गेंदबाजों को कह दिया है खत्म, tata bye bye. Tim Southee, Umesh Yadav, Shardul Thakur, ये बड़े बड़े नाम, और इन्हें कहा कि अब आपका हो गया, अब हम नए टीम की तरफ रुख करेंगे। चूंकि मेंटोर बने इस साल गौतम गंभीर और उन्होंने नई टीम बनाने का फैसला किया है। इसके अलावा अगर बात करें जिस कई सारी टीमें दिल्ली कैपिटल्स की, दिल्ली कैपिटल्स ने बड़े बड़े नामों को चलता किया, जिसमें फिल सॉल्ट, राइली रूसो जैसे खिलाड़ी शामिल हैं, साथ में रोवमैन पॉवेल को भी बाहर कर दिया गया है। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान की तरफ से रूट ने अपने नाम खुद से वापस किया, जबकि देवदत्त पडिक्कल खुद ट्रेड हो चुके हैं, लेकिन इसके अलावा भी कई सारे खिलाड़ियों को उन्होंने चलता किया है। अगर बात करें जो सबसे खास टीम पंजाब, पंजाब इस बार बिल्कुल नहीं हिली है, अपने खिलाड़ियों पर भरोसा जताया, मात्र दो बड़े नामों को बाहर किया है, साथ में भानुका राजपक्षे और शाहरुख खान। अब शाहरुख खान की जगह वो जितेश शर्मा और साथ में लियाम को देख रहे हैं बतौर हिटर के तौर पर। तो ये टीम है लखनऊ की। और इसके बाद अगला बात करें जो टीम थी राजस्थान, वहां रूट के अलावा जो बड़े नाम है उसमें जेसन होल्डर का नाम शामिल है, केसी करियप्पा भी है, इनको भी बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। तो ये टीमें हैं और काफी कुछ तैयार हो चुका है। अगर बात करें सीएसके, पिछली बार की चैंपियन इस बार क्या कुछ खास कर रही है। सीएसके ने पिछली बार खिताब जीता था, रायडू ने कमाल का खेल दिखाया था। रायडू रिटायरमेंट के बाद उनके पास स्पेस था कि वो उन्हें बाहर ही करेंगे, रायडू नहीं है। आ, साथ में सीएसके ने बेन स्टोक्स को बाहर कर दिया। जी हाँ, बेन स्टोक्स के जाने के बाद उनके पास पर्स में बत्तीस से ज्यादा करोड़ हो चुके हैं और इसके अलावा सौ करोड़ इस साल मिलेंगे। यानी सीएसके इस बार बड़ी बड़ी बोली लगाएगी और टीम को और मजबूत बनाएगी। तो ये है एक फेरी तौर पर आपको बता मैं पूरी टीम बता दी है, सभी खिलाड़ियों के रिटेन और रिटेंशन की टीम सब कुछ जानकारी दे दी है। एक डिटेल वीडियो और भी हमारे चैनल पर आप उसे भी जाकर देख सकते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना, पेज को फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना। धन्यवाद।